हेलो गाइस वेलकम तो लोकेशन मारे यूटब चैनल गाइस आज हम इस वीडियो में अपनी पाइफन प्रोजेक्ट सीरिस का चौथा बनाने वाले और हमारे प्रोजेक्ट का नाम होने वाले है जी ओए अप्लिकेशन और हम यह जी ओए अप्लिकेशन में आने वाले पाइफन का टिक इंटर मॉड्यू यूज करें तो गाइस अब बिना टाइम डिश करें चलते हैं अपनी में प्रोजेशन पर अब बिरकुल करते हैं लाइफ दिसकी और बनाते हैं पटड़ाफट से अपनी जी ओए अप्लिके अपनी में कंप्यूटर स्क्रीन पर और मैंने यहां पर अपना फोल्डर ओपन कर लिया है पाइफन प्रोजेक्ट प्रेक्टिस प्रोजेक्ट फॉर बेगिनर्स वाला जिसमें मैंने इमेज टू पीडिएफ कर अबटर सॉफर राम का एक फोल्डर बनाया है जिसके अंदर अप्लिकेशन करें है तो गाएज हम इस पोल्डर में ऑपन करते अपना बस कोड़ और इसटाड करते है अपनी कोरिंग तो यह मैंने ऑपन कर रहा व्यक्त प्रोजांग और यह ओपन हो जाएगा अपन होने थे हैं इसको राम से पहले हो जाए उपन फिर करते हैं स्टार्ट तो गाइस उपन हो चुका है हमारा ब्स कोड हमारा उपन हो चुका है तो फटापट से नई फाइल बना लेके हैं जिसमें हम अपना कोड लिखेंगे इमेज तो पीदिफ गॉआई डॉआई डॉआई के नाम से मैं एक पाइल में आ रहा हूं आपर तो गाइस हमारी फाइल बन चुके और मैं इसको जरह जूम कर दूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो देखने में अप सही तो गाइस हमें यहाँ पर हमें एक मॉडियूल की जरूद पड़ेगी वह मॉडियूल हमारे पास टिक इंटर जो की पाइफन में और पाइफ पाइफन करे ह होगी तो फाइफन में पहले से वो मॉड्यूल आ थै तो हम यहाँ यूजे करने वाले है अपनी ए अप्लिकेशिन मगाने के लिए पोर्एकेते ऑर किंटर मॉडियूल है यूज्य हमें इसे इंपर्ट करना पड़ेग का सबसे पहरें ऌण से इंपर् तो हमारा यह module इंपोर्ट हो चुका है import tickinter as tk मतलब मैं tickinter module को as a tk use करना जाता हूँ मैं इतना बड़ा नाम यूज नहीं करना जाता tickinter बार-बार लिखना नहीं जाता और time-based नहीं करना जाता और मैं tickinter module से एक और class यूज करना जाता हूँ और उस class का नाम है canvas canvas from tickinter import canvas suggestion आजेगी मेरे पास यह दो suggestion आगे भी इसकोड़े from tickinter import canvas और एक और library जिसमें हम images से डिल देलेंगे जिस library के मदश से और वो library है pillow library अगर यह install नहीं है तो आपको install कर लेनी जाके अभी मैं बताऊँ हूँ कैसे करना है from pill library मुझे पिलो लेइबरेरी में से जरूरत है pillow library में से मुझे जरूरत है image.tk- and image. मुझे पिलो लॉबरेरी से और अब यह library हो सकता है python मे इंस्टॉल करने के साथ-साथ ना i-o तो हम इसको इंस्टायल करने का तरिका लेकल रहे तो पहले मैं सिर्फ कर दूं म कून्त्रो्ड लबाएख जाकर और हम असको इसको सब्सक्राइब करता है कि फैले चाहिए यहां मैं आ रहा है अपनी Windows पे और Windows PowerShell ऊपन करते हैं Windows PowerShell और यहां पर PIP Package Manager की मज़द से हम चेक कर लेंगे कि हमने पाए वो पिलो लेबरेरी इंस्टाल कर रखी है यहां नहीं कर रखी है तो मैं चेक कर लें तो हम पर PIP Install Pillow एक हम इसको बोलते पिलो है पर लिखते हैं जब इंपोर्ट करते टाम में हम इसको लिखते हैं पिल जैसे मैं भी लिखाया था है पिलो और मैं यहां पर अंटर मार रहा हूं मेरे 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 पास प्रोड़ेरी है और मैं आ रहा हूं अपने प्स कोड में वापस से गालने यहां पिलो है तो यहां पर अपर पे आया किल तो यह सई है यह कापी सई है तो आप करते हैं अपनी प्रोडि अपनी कोडिक्त बस अभी हम हमें इतने मोडिल्स हमें और मादिल्स के座़र पार अभी हम सिप सिप इतना लिख रहे हैं इतने मॉडूल से इंपोर्ट करें करते मैं iOS आएगा जिस मॉडूल के इसको अभी हम फिलाल अपनी GOI application की window प्रिपेले करते हैं और GOI application की window बनाते हैं और यह मेरी एक window create हो चुकी है, तेक है, window मेरी create हो चुकी है, पर यह window अगर हम support को run करेंगे तो हमें सिर्फ एक जलक से दिखेगी उस window के फिर वो window close देगी, तो कि वो window continuous नहीं चलेगी, तो इस window को continuous नहीं चलाने के लिए हमें यहाँ पे विन पर हमें main loop method चलाना पड़ेगा, main loop method चलाना पड़ेगा, मैंने यह method चला दिया है, और अब देखो हमारी window open हो जाएगी और मैं इसको run करता हूँ, file को, python image2 pdf gy.py, मैं इसको run करता हूँ और यह देखो guys, यह देखो, यह हमारी window, मतलब अभी कुछ बनाया नहीं हमने पर, एक window पर पर लिए हमने, जिस पर हम अपनी application बनाएंगे इस window कर, इस window कर हम अपनी designing वेकरा सब कुछ करेंगे, वह सारी functioning डालेंगे, कि हमारे computer से ले और इसको pdf ने convert करके, हमारे computer में safe करे यह से functionality अभी application को provide करेंगे, और कुछ designing देखेंगे कि थोड़ा सा कुछ अच्छा भी लिखेंगे, हम अपने लिए बना रहे हैं application अपने काम के लिए बना रहे हैं, तो थोड़ा सा अच्छा भी लिखना चाहिए, तो अब मैं इसको close कर रहा हूँ, अब हम आगे काम करते है अब मैं थोड़ा मतलब इसको और modify कर रहा हूँ, तो मैं इसको title दे रहा हूँ, तो मैं इसको title देने के लिए window के लिए title message चला दो, और title जो भी आपको देना है वो आप दे सकते हो, तो मैं इसको image to PDF converter application दे रहा हूँ, image to PDF converter application, application, image to PDF converter application, तो यह नाम सही है, अब हम आगे और अब इसके साथ मैं symmetry set करना जाता हूँ, मैं मतलब अपनी window को एक fix size में रखना चाता हूँ, जो application window है, जब भी हम अपना code चला है, तो application उसी size में कुले, और स्यादा उसमें कुछ भी ना हो, तो स्यादा change उसमें कुछ भी ना हो, तो कभी हम इसको maximize ने कर सकें, ना minimize कर सक यह सब मैं क्या का रहा हूँ, यह आपको जब हमारी application बन जाएगी तब समाझ आ जागा, अभी फिलाला में इसकी geometry set करते है, मतलब इसकी dimension क्या होगी है, विंडर जिमेट्री में पास करूंगा, जो मुझे dimensions चाहिए, मुझे चाहिए 700 x 600 की dimensions मुझे चाहिए, मतलब 700 जो हमा हमारे पास एक method है, resizable नाम का, हम वो window पर चलाएंगे अपनी, और वो हमारा फिर हम सो maximize ही, हम minimize ने कर पाएंगे, और मैं क्यों नहीं करना जाता है, वो मैं तरके बताऊँगा, अभी फिलाल में इसको icon दिन हो अपना, टेक है, bin.icon देने के लिए icon photo नाम का method हम इसके चलाएं तो एक method है, हमारे पास image, जो image load करने के लिए होचा है, तो tick.tk पर एक method है, हमारे पास एक method है, हमने जो tick.tk module import कर समी हमारे पास photo image, method कर सकता हम इसको class कर सकते है, तो पिक्सल की फोटो इमेज करने के लिए हम चला रहे हैं यहाँ पर ट्क.photoImage और उसके अंदर मैं डालूगा डालूगा फाई अपनी जो भी हमारी फाई है वो चाह right? अपने प्रणल quickly. जो हम आइकन देना चाहते है, तो PDF नाम है तो PDF.png और इसका टाइप जो है PNG है, तो मैं यहाँ डालता हूं और PDF ही नाम है तो PDF.png कि मैंने यहां डाल दिया, अपनी file डाल दी कि कोन सी file मुझे चाहिए और मैंने यहां पूरा path तो अगे चलते हैं हमारा जो आइकन है वो भी सेट हो चुका है और मैं इसको रंगर के दिखांगा पर आगे बढ़ेंगे हम पहले मैं इसको रंगर के दिखांगा है यह देखो 700 x 600 की जिमेटरी और हमें आप पर आइकन मिल चुका है PDF नाम का आइकन आपर और हमें टाइटल तो अमने टाइटल देदिया है यहारा आइकन देदिया और साथ में हमने टेमेशन भी यह दे दिखांगा है और यह जो पहले मुझे सहीं ही लग रहा हम पर सिरन ने स्रिफ इतने कॉर्शिन कर अचाहता हूं यह आ bitrk का यह इसे कॉरा application और इसी तरह से चलिए तो इसके रहे जाओ करना चाहूंसको और इसके बाद मैं इसको चलाओगा को यहां पर चलाता हूँ मैं विंडो के रूपर चलाओँगा अपन जो मैं विंडaw के हो यह object बनाया था टिक इंटर के TK मॉडूल के TK क्लास को तो मैं यहाँ पर चला हूँगा रिसाइबल मैंसे तो हमें यहाँ पर option बिल रहा है और हम डाल दूँगा 0,0 इसका मतलब ना रो से हम अगर हम उस पर क्लिक करें ना वह वर्टिकली मैक्सिमाइज और मिनिमाइज हो तो इसके लिए हमने आप इस जरो-जरो डाला है और देखो अब यह रिसाइज नहीं होगा मैक्सिमाइज यह मिनिमाइज से हम इसको निकल पाएंगा बढला हुग इसको नहीं कर सकता है इसको मैक्सिमाइजने कर सकता और जहादा इसको निकलता जो साइज है वही साइज चलेगा चलेका जो मैने डाला है मैने 700 दो 600 treatments की मिलेगा और वही साइज मुझे हम पर इसका मिलेगा और इस size में कोई changes नहोंगा और आप यह application बहुत अच्छी लगए है सिर्फ इतना इस portion चाहिए मुझे यहां पर designing करने है और यहां पर मुझे कुछ photo upload करने की functionality मा डालूगा और फिर download करने की functionality कुछ डालूगा यहां तो guys हमारी application window पूरी तरह से prepare हो चुगी है अब हमें करने कोडिंग अपनी application को पहले application की design करेंगे और उसके बाद इसके अंदर function डालेंगे कि कैसे हम अपनी images को pdf में convert कर सकते हैं तो अब हम coding करना start करते हैं और सबसे पहले start करेंगे हैं images से तो यहां पर मैं डालना चाहता हूं अपनी पहले हमारी main image जो है तो वह मैं यहां पर डालना चाहता हूं तो वह हमें करना है तो यहां पर मैं comment डाल दूँ जा रहा पहले main image main image of our application मतलब यह हमारी application को describe करेंगे image मतलब यह अच्छा लुक देने के लिए करेंगे, distract को नहीं कर पाएगी पर हम design करने हैं अपने हिसाब से तो फिलाल करते है इसको और कैसे करेंगे वह बता रहा हूं यहां पर मैं canvas नम का पहले variable बनाता हूं small c है यह दा रहना, ठीक है, मैंने variable बनाया, canvas नम का, और मैंने canvas class import करी थी canvas class जिसका c capital है, मैंने object बनाया है canvas का, यह दोनों अलग है, क्या है capital और python क्या है, case sensitive language है जिसमें c capital होगे तो इसका मतलब अलग यह हमारी class है canvas जो मैंने import करी है और यह हमारा object है, तो अब मैं canvas के अंदर डालूँगा, मतलब मुझे canvas का मतलब होता है, एक layer होती है, एक layer बनानी हमें और उसके ऊपर हमें images लगानी है, एक layer बनाएंगे पहले और उसके ऊपर अपनी images लगाएंगे, ठीक है अब विंड नाम की window है हमारी, तो पहले हमने वे डाल दिया और मैं इसका background जो है वो white जाता हूँ अपने frame का, दिखाने के लिए यलो डाल दू, दिखाने के लिए यलो डाल दू, की canvas कैसा लिखता है यलो डाल दिया मैंने चलो, बेक्ग्रांड जो इसका yellow हो गया और जो इसकी width है वो मैं रखना चाहता हूँ, मेरी image के साफ से रखना मैं bit, इसकी 250 रखना bit, और height जो है वो भी 250 रखना, okay, height is also 250 तो यह हमारा canvas प्रेपेर हो चुक है, और canvas पो grid करने का करीका होता है, मैं तब canvas को लगाने का, कि किस position पर हमें canvas लगाने है तो इसके लिए मुझे जो मैंने canvas object बनाया है उसके मैं चला हूँ अपना grid method हमारे पास एक grid method होता है, जिसमे मैं डालता हूँ मुझे कहां उसको place करना है, तो मैं यह डालना हूँ, row 0, column 0, row 0, column 0, और यह अपने आपी center पर आएगी image, तो row 0, column 0 डालता हमा तो अपने आपी center सनस्के हैं, यह ईंट आपर, आपरे, गररे, यह अपने आपर, अपने आपने яр हम बस्तु kingdom 365, यह जो आप as यह एपने मैं 10. pk.n, टो.. कि तुच रहे, टोप से टच रहे यहां पर tk.n, लॉका है? टो नॉट, मतलब n आंका नॉट है, मतलब अटो अब लॉपर टोप से टच रहे हैं ओधारी जॉपर टोप से टच रहे हैं यह यह बन्हास और मैं पैडिक पैडिक ग्निन मतलब है Padding का मतलब है Space, ठीक है? उस Space कितना देना है ? X-axis पर Y-axis पर तो यहाँ पर Padding देना चलता हूँ X-axis 220 की यह मैंने सब calculation कर रखी पहले से आप अपने असाब से calculation कर से हो, जैसे आप symmetry sätt कर दो application की उसके साब से आपने आप तरसे हो, यह मैंने पर से calculation कर रही है तो यह padding यह मैं यहाँ पर 25 की इधर और अब हम अपना canvas देखते हैं कैसा दिख रहा है कि इसको मैं save करता हूँ और run करता हूँ आपर देखाता हूँ दिखाता हूँ दिखाता हूँ यह दो को यहाँ पर हमारा canvas आ गया और मैं इसी पर image जालना हूँ अपनी तो यह हम यहाँ पर डाल देगे इसको इस canvas के ओपर paste कर देगे जो कि हमने layer बनाई canvas canvas बनाई उसके ओपर यह image डाल देगे और इस image का नाम है मारा main app image और type देखो type है इसका jpg तो अब आगे बढ़ते हैं इसको close करता हूँ application को फटाफट से करते हैं अपनी image इस पर डालते हैं और देखते हैं फिर कैसा लगता है हमारा तो यहाँ पर main image नाम का मैं एक वह बना रहा हूँ और इसमें मैं जो हमने ने पिलो लाइबरेरी से इंपोर्ट करा है image टीके वह जो कि हमें सबको यहाँ पर pixels की फॉर्मे रीड करना होता है तो pixels की फॉर्मे रीड करने के लिए हमें functionality चीए तो वह हमारे पस image टीके जो हमें पिलो लाइबरेरी लेता है और बहुत अच्छी लाइबरेरी पिलो इमेज के लिए अच्छी quality में image दिखाती है सब कुछ अच् मैं यहां पर इमेज नाम और इमेज फॉर्में नाम के ल tadi, . इसके पास बहाने फोटो इमेज ग्लास है यहाँ पर फोटो-िमेज नाम के लिए सबधेर क्लास है नम आपना image चलाँगा अपना ओपन-method इमेज पे चला दूँगा open method और उसके अंदर में डालूँगा अपना file का name, जो भी मेरी file का नाम है वो मैं यहां पे डालने वाले है, तो यहां पे देखो मेरी file का नाम क्या है वो देख लेते हैं एक बार check कर लेते हैं, यह मैंने close कर दिया क्या, d-derive और python practice project for beginners यह देखो, main app image नाम है इसका, तो यहां पे नाम डाल देते हैं, main app image, main app image और यह file है हमारी jpg file है, dot jpg, यह देखो हमारी image ले लेगा, load कर लेगा, और यहां पे आचुकिए, तेक है, और हमें जहां पर अपनी image दिखानी है, वो हमारी canvas पर जाएगी image, तेक है, जानी चाहिए, तो उसके लिए हमें कुछ करना पड़ेगा, जो मैंने object बनाया था, यहां पर दियान से देखना, जो मैंने object बनाया था canvas नाम का, इसके मैं ग्रट चलाया था, उसके canvas पर मैं चलाँगा, create image नाम का, यह दो को हमें suggestion मिल रहा है, मैं मालता हूं, create image, और create image में मैं डालूँगा, मैं location, कहां पर मुझे डालना है, कहां पर वो image आएगी, किस तरह से fit आएगी, तो मैंने वो calibration पहले से कर रहे हैं, मेरा है 125 और 120, और image जो है, जो भी image object में बनाया, pixels की form में जो भी read करा है, image को, image को हमने pixels की form में read करा है, main image के रूप में, main image हमने variable बनाया, इसमें pixels की form में image को read करा है, तो यहां पर हम वो डाल लेंगे, जो हमने read करा है, यहां पर मैं डाल दूँगा main image, इस image को create कर दो, वापस pixel से उस पर लिए आओ, image में अकरमट कर दो इसको, तो अब इसको देखते है, अब कैसे दिखते है application, देखो, आता है नहीं आता, यह द ज्यादा changes ने करूँगा, इसमें अपनी calculations में, इसको वाइच कल दूँगा, यहां पर हमारी application की, तो यह हमारी main image आ गई है, अब मैं चलाता हूँ, जो मैं तब title देना चाहता हूँ, जो दिखाना चाहता हूँ, कि मेरी application दिखे की का काम करती है, वो काम भी दिखाना है, त तो उस काम के लिए मैं बना रहा हूँ, यहां पर अपने लिए एक info image, ठीक है, info देना चाहता हूँ, मैं user को, कि यह application क्या काम तरेगी, info image डालूँगा, यहां पर, info image of application, अब यहां पर फिर से, canvas, अब यहां पर canvas one नाम का बना लो, आप object, canvas one यहां canvas info नाम से बना लो, वो ह यहां पर window, ठीक है, मैं सारी जादी सिक पड़ा पर कर रहा हूँ, background white लोंगा मैं, ज्यादा चींज़ें ने करना जाता दिखाने लिए, background white, ओके, और जो width और height है, वो मैं लेने बालू, मैंने calculation का रहे हूँ, इस सब से में ले लूँगा, ठीक है, width और height, जो की है 600, and height is 120, height is 120, height is 120, तो यह मेरा काम होगा, यहां पर canvas info नाम पर मैं चला दूँगा, अपना grid method और कहां पर डालना है, यहां पर row 1 आ जाएगा, तो कि row 0 पर वो आ चुका है, उपर वाला, जो हमने image load कर रही थी, वो row 0 पर आ चुकी है, अब row 1 पर आना है, तो row 1 और column से में रहा है, column 0 से मागे नहीं बढ़ रहा है, column 0, row 1, column 0, और मैं पैडिंग देना चाहता हूं 25 के, तो सिर्फ एक्स पर देना चाहता हूं, तो मैं आपर दे रहा हूं, paddx 25 का, 25 का मैं जिदी हाँ पैडिंग, अभी सिर्फ हम अपनी इसको application को design कर रहा है, तो यह दोख हमारा canvas बन चुगा सेम तरीके से मैं आपर अब इमेज लोट करूँगा, अपनी info image, तो info image नाम का मैं एक variable बना रहा हूं, यह दो info image का नाम का नाम का मैं बनाया और यहाँ पे same नाम का इमेज tk, और same dot photo image, image dot open, image dot open, और यहाँ पे डाल दूँगा फाइल का नाम, और मेरी फाइल का नाम क्या ह वह मैं चेक करूँ, welcome naam है, welcome dot, और यह jpg file ही होगी, और यह ज़रा चेक करूँ, कौन से file है, यह दो को, jpg file, welcome dot jpg, welcome dot jpg, यह हमारी image लोड हो चुकी है, और इसके बाद हमें same कां करना है, हमें create करना है canvas पे, canvas info नाम का हमारा object है, canvas info dot create, create image, तो तहाँ create करना है, वह मैंने calculations पहले से करके, तो मैं अपने असाब चाहिए, 302, 302 पे डालना है, और 62 पे डालना है, और image, image क्या है, वह भी हमें डालना जरूरी यहांपर, और image का i, जो है, वह small आएगा, यह गलती से हो गया, तो image, हमारी यहांपर info image है, तो यहांपर info image है, तो यह देखो, अब यह हो चुका है, अब इसको रहंगा करेते हैं, यह देखो, यहांपर, welcome to Dokesh Kumar, image to PDF Converter Application, यह देखो, designing हो गई हमारी, दिखने में बहुत, अब ठीक ठाक लग देखे है, यहांपर, हमारी main image यहांपर, उसके बाद यह information हमने डाल दी है, इसके बाद यह information हमने जरूत पड़ेगी, यहांपर, upload करने के लिए हमें बटन की जरूत पड़ेगी, तो हम buttons भी बना सकते हैं, कैसे बनाएंगे, वह में दिखाऊंगा, हम buttons बनाएंगे, upload की button बनाएंगे, upload की button बनाएंगे, और download की बनाएंगे, upload करने के लिए, जो हम images upload करेंगे, और अंदर से processing करके हमें देगा डाउनलोड करने के option देगा हम डाउनलोड पर दबाएंगे और वो हमें हमारी computer में वो file जो है PDF की form में save हो जाएगी यह काम होगा तो उसके लिए पटाफट से upload button पनाते हैं कि अंदर हमारी button class है तो मुझे इस पर दिखाना है तो मुझे इस पर दिखाना है upload images यह मुझे इस पर दिखाना है और इसकी मैं width तर दखना चाहूँगा इस अपनी button की 20 यह सब calculated है मैंने पहले सटा रखा है अपनी geometry के साफ से जो मैंने लिया है उसके साफ से मैंने calculations कर रखी है और height जो health को मैं रखना चाहता हूँ 1 height is 1 बहुत होगी height is button के लिए और जो font है font आप अपनी सब ले सकते हो font डालो और नग डालो बराबर बात है पर मैं डाल रहा हूँ मैं यूज कर रहा हूँ font ठीक है मुझे जो font पसंद है बो मैं font यहां पर यूज करूँगा यहां पर मैं डालूँगा अपना area सबसे normal और सबसे popular font है area okay और इसके बाद इसका size लगएरा सब कुछ इस टूपल में आएगा font के आगे जो मैं टूपल लगा रहा हूँ, assign कर रहा हूँ इसके अंदर आएगा, जो भी इसका size लगए रहा है तो सब कुछ यहां पर आएगा तो यहां पर मैं फॉर्टन लोंगा size और यह जो दूँगा bold ठीक है, bold रहना दाता हूँ मैं अपनी writing को और यह हमारा हो गया font font हम ने लेख लिया, अब font के बाद है हमारा background क्या देना चाहते है अपनी button को वह मैं दूँगा यहां पर white background मैं दूँगा white और इसके भी बाद इसके बाद भी बहुत कुछ है background होगे हमारा foreground बचया है और हमें इस पे क्या functionality करानी है वह सब बचया हमारा तो foreground मैं यहां पर देना चाहूँगा इसको कौन सा करर लिए background जब हमने white लिए तो white पे color को सा match करना चाहिए अपलोड के लिए कौन सा color सही रहेगा सोचते है अपलोड के लिए अपलोड के लिए अपलोड के लिए green सही है fg foreground दे लिए यहां पर green और लास्ट है देखो एक बचया है command command कौन सी देनी है command मतलब इस बटन पर क्लिक करेंगे अपलोड नाम के लिए यहां पर देना है अगर इस बटन पर कले है तो इक फंक्शन कॉल होगा वह वह बनाएंगे यहां पर दाना दातना upload नाम का मैं एक function बना दूंगा और वही function यहां पर call होने वाले अपलोड इमेज इमेज़ इस नाम का मैं एक function बना देगा, तो यहां पर मैं इसको, यहां कॉल करना जरूर है नहीं है, यहां पर सब्सक्राइब नाम निए function का, और यह जिसे बटन प्रेस करेंगे, यह function हमारा call रजागा, और यह function अभी हमने बनाया है नहीं है, तो यह error देगा, यहां पर ज आगे बढ़ते हैं, यहां पर हम करते हैं, यहां तक हमारा हो चुक है, यह बटन कहांपे प्लेस करनी है, वह भी जरूरी है, तो upload button .grid कहांपे लगाना है, तो रो यहां पर चूज करोगा, मैं सके लिए, 2, ठीक है गो कि 1 पर यहां पर वह सब आच चुक है, 0 पर आ बहु ब अगे लिए हमा बढ़ते जाऊ गो तो और यहां पर बढ़ते उताऊ तोपनारी और यहां पर यहां पर एक्ट्ट एना चाहंगा एक बढ़ताऊँ एन जे ही बयुआ है और यहां पर तोपना नयुके यहां पर 10 फैडिा फ crash पर जाए किसे अउनॡो system यहां पर मैंने comment मार दिया कि download के लिए button बनारे हो तो यह मैं comment सासथ तरह रहा हूं ताकि बाद में code डिर करने में problem नहीं हो विए download button और यह pk.button same काम करना है तो मैं copy कर दूँ एक काम करते है copy कर लेते हैं सिफ एक्सचेंज कर देंगे और color रगया change कर देंगे बार बार टाइक क्यू करें तो पट पट से यहां पर Ctrl C आते हैं और यहां पर Ctrl भी करते हैं जो मुझे changes करने होगे लगेगा जो मुझे change करने हो मैं change यहां पर कर दूँ आ तो मैं यहां पर text करना चाहूंगा, यहां पर download pdf तो यहां पर text लादोगा download pdf यह मैंने इसको text दे दिया है और मैं यहां पर width, height पगार, font पगार सब्सको बस foreground मैं red kala की download से थोड़ा अलग दिखना चाहिए तो foreground मैं यहां पर red kala करदूगा जगह तो अलग दिखना चाहिए और जो कमांड यहां पर कमांड चेंज करने ज़रूरी है यहां पर फंक्शन अलग बनाएंगे नहीं इसके लिए जाउनलोट करने के लिए भी फंक्शन बनना पड़ेगा तो इसका नाम मैं लेख रहा हूं हो यहां पर सकर जाउनलोट sorrow है मत्रे तो सकढ़ें अलगे सावनलोट अलगे ओधा vibrations общем मिलां में इसके लिए यहां पर यहां पर करें जब हम मैं यहां ऐख करें अब हम चरने करें यहां पर मैं चैठ करेंगे के देगे नहीं तो यहां पर मैं अग्ण बनागा हूं कि यहां पर save as नाम से मैंने function मना दिया और यहां पर दब हमाल पास इससे की कोई आरन आए और एक control प्लस है और यहां पर इसको गृट करना है दूरब है और बटन. download button dot grid अर गर्रिड कहां पे करना हो कि रोट बहुता तो यहां है और रहा रहा और column 0 और और पैडिंग मुझे यहां पर देनी है तेक है पैडिंग मुझे यहां पर देने की जरूरत है या नहीं वह देखने वाली बात है यह होगी अपने आप ही ऑटोमेटिकली सेंटर पर आएगा तो पैडिंग देना ना देना वह सो देखते हैं तो अब यह डाउनलोड बटन ज एफ़ करते हैं कि लेखें और अपर आई तो दॉन करते हैं इपड और अप्लोड पीदिफ नाम से अपर गया और इसके निचे अपर यह थेर्च टाले पे डाल यहां पर यह थेखो पर मैंने एक्सके अलॉंग इसको पैडिंग ने दी अपने आप इसको मिल गया क्योंकि सबकुछ इनिशली सबकुछ बाइडिफॉल्ट सेंटर पर आ रहा है ठीक है टीक है टीक डॉट मैंने एंड किया था यहां पर इसके साथ यह कैनवस एंड पर गया कि सबकुछ बाइड डिफॉल्ट हमारा उस पर जाएगा ठीक है सेंटर पर रहेगा रहेगा मैंने पैडिंग दे दिया उससाब से कभी एरर आती हो कि यहां पर डिजाइन इमसे जबसे जादा पॉब्लम होती है यहां से डिसंस बराबर रहे बिकुल सेंटर में रहे सब कुछ और अप्लोड इमेज इसंटर में है पर डाउनलोड पीडिएफ मैंने आपकर बता दिया कि बिल्कुल सेंटर में आगया है तो आपको पैडिंग विगरा देने की जरौत नहीं पड़ी यहां पर से आपने ल यहां पर यह दो फंक्शन चेहरे हैं Upload Images और Save As यह जो हमारे दो functions हैं इस पर हमें यहां पर काम करना हैं तो फटा पर से इस काम करना श्राट करने हैं सबसे पहले हम काम करेंगे अप्लोड इमेजस नम के पर अप्लोड करेंगे उसके बार डाउनलोड करेंगे तो यहां और घुकुमेरा ही नाम को दीक नारहिए उप्रू सांके फाइस की ⁋ तो मैं या तो मे जोप्रेशन आघकंच करना चाहता है क्यूंकत करना चाहता हूं वो आपको अपना जएया तो यहां पर रिखो guys, map यहां पर files, okay, maps dictionary जो मैं ने empty dictionary बनाई यह उपर files नम की, यहां पर इसमें मैं एक key बनाना जबता हूँ, file name नम की, file name नम की मैंने एक key बना ली, और इस key में डालूँगा, जो भी मैं images अप्रोड करूँगा, वो इस key में डालूँगा, मतलब वो सारी images का path का जाएगा यहां पर और यह images हमारी access कर लेगा हमें paath चियें, वहां से उस path से haemajafij हमारी access हो जाएगी तो बह हमारी path कैसे लिजाएगा, उसके लिए यहां पर import करना पड़ेगा, हमें चाहिए होगा यह पर os module भी चाहिए होगा, OS module की requirement हो सकती है तो मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ और साथ में TIC INTER का एक और हमें फंक्शनलिटी चीए एक और फैसिलेटी टिक इंटर के चीए वो है हमारी फाइल डायलोग तो यहां पर मैं देखता हूँ है फ्रॉम टिक इंटर फाइल देखता है फाइल देखता है फाइल डायलोग के अंदर हमारे पास एक अमें आस्क ओपन और जहां पर हम डालेंगे अपनी मतलब जो हमें चाहिए आप हमें फैसलिटी मिल जाएगी मतलब जो वीड्या पर ढ़ताएगा धोने के लेक लगाशन, लось, फैसलिट कर दो अब अगर डालते हैं यहां पर हमरी हमक्राओंगे टालते हैं file types that means what weれ about. I use a list, here we collect lists too we can also add divisible with common lists what is the first type, I should always support jpg type and we want other sources and it has to benomine extension start.jpg और फिर से यहां पर अब मुझे PNG को भी support करना है तो यहां पर PNG और इसके extension होगी और JPEG file भी आती है तो वह भी हम डाल देते हैं कि कहीं से मिल जाए अगर JPEG file भी तो उसको भी support कर जाएगी यहां पर मैं बना रहा हूँ star.jpeg तो यह हमारा हो गया में यहां तक हमारे मतलब क्या हमारे file types होने बाले है वह यहां पर हो गया अब इसके बाद main बात आती है मैं पर enter माता हूँ इसको आगे बढ़ाता हूँ इसको सेम लाइन पर दूसरी लाइन पर आना चालता हूँ उसको मैं इनिशिल इनिशिल डियर का एक हमारे पास यहां पर पंक्शनलिटी है इनिशिल डियर मतलब कहां पर वो पुलेगा तो OS module उसी के लिए get current working directory मतलब current working directory जो हमारा folder है उसी में वो dialogue box हमारा पुलेगा get current working directory इसको हम कॉल कर देंगी और टाइटल हम डालेंगे कि क्या डालना है कि टाइटल क्या शो हो जब ओपन हो फाइल हमारा डायलोग box तो टाइटल हमारा शो होना चाहिए यहां पर यहां पर इमेज यहां पर हमें मिल जाएंगी इस dictionary में चले जाएंगी जो भी हुम यहां पर स्ट्रेट करेंगे और इतनी इस तो फट अपट से अपकोडिंग करते हैं अपने save as function की अप्लोड हमाना कम्लीट हो चुक है फिर आलबी मैं savers function लिखूँगा यहाँ पर, okay, save as function और जिसमें मैं लिखूँगा image list, image list बनाओगा एक तब इसमें सारी मैं अपनी images जालूँगा, okay, images के जो names हैं और मैं हापर डालूँगा, image list मैं नहाँ पर बना लिए, tickle list, जहां पर मैंने अपनी बना लिए, empty list इसका use हो इसलिए मैंने बनाई है, और मैं चलाँगा जो मेरे dictionary उस पर मैं लूट चलाँगा, okay, for file name, files of, okay, files, जो मैं नाम की वो dictionary बनाई है, उसमें file name नाम की जो key है, okay, file name नाम की जो key है, उस पर मैं चला रहा हूँगा, और वो, इस चीज़ मैं बताना बुल गया है, जो भी यहाँ इसलिए मिलेंगे, वो list के अंदर store हो के मिलेंगे हमें, जैसे first image का नाम one image है, second image का नाम second image है, तो इसलिए हम यहाँ लूट चला पारें, उस file name नाम की key, जो है, उसकी value हमारी list है, तो इसलिए मैं उस पर list पर लूट चला रहा हूँगा, ठीक है, और जो भी है मैं उस लिस् import रहा था, उसके अंदर image.open, यह मुझे उसके अंदर append करना है, यह काम मुझे करना है, उसके अंदर, और वो नाम कहाँ पर रहेगा, वो नाम यहाँ पर रहेगा, इधर इसमें file में, ठीक है, बार-बार change होगा, यहाँ पर, वो नाम file में आएगा, तो यह file हो गया, और इस पिक्सल की फॉम में राइट करेंगे इसको, रजी पिनिट में, डेड, ग्रीन और ब्लू, पिक्सल की फॉम में, 3D पिर, र एक हमारा matrix है, व्यू और वी हमारा matrix है, ठीक है, उसकी फॉम में हम image को open करेंगे, यहाँ पर append कर देंगे, ठीक है, उस फॉम में, रजी फॉम में इसको save करने है, ठीक है, save करने के लिए, यहाँ पर कुछ करना पड़ेगा, और फाइल डायलोग का हम यूज करेंगे, जो हमने इपोर्ट कर आता है, ठीक है, अब हमारी जो RGB फॉम में convert हो चुका है, हमारा RGB फॉम में convert हो चुका है, यह जो convert हो कर दी, आमने यह जो हमारी image एक्सेस करी थी, जो हमने पाथ से एक्सेस करी थी, इसको हमने RGB में convert कर लिया है, ठीक है, हमने यह पर रहा है को कि हमें इसको PDF बनाने है, ठीक है, पहले हम पिक्सल की फॉम में read करेंगे, इसको पिक्सल की फॉम में read करना जरूरी है, और उसके बात फिर हम आगे तो यहां पर देखो guys, अब मैं यहां पर save file name नाम का बनाने वाला हूँ यहां पर variable और जहां पर file dialog पापस से मैं यूज करना हूँ, file dialog और इस पर dot, अब मैं कौन से यूज करना जाता हूँ? ask save as, save as file name, किस file name से save करना है अपको, यहां पर आएगी, इसको किस file name से save करना है और save कैसे हम PDF की form में कर पाएंगी यहां बता हूँ यहां पहले file type डाल देना, file type से एक ही होने वाला है यहां पर PDF, PDF की form में save करना है, तो यहां पर file type होने बाला है, तो मैं यहां लिस्ट डाला हूँ लिस्ट के लिस्ट डाल दूगा और यहां जाएगा PDF, PDF और इसके बाद इसकी extension डालने जरूरी है, extension डाल देंगे यहां पर star, star dot PDF, extension डाल दिया, और कहां पर यह खुलना यहां खुलेगा, save करने के directory में तो सेम काम जो पहले गया था, initial dir is equal to os dot get current working directory, get cwd, इसको मैंने call कर गया, और इसके बाद title दे जाते हैं यहां पर, title दे जाते हैं, save file, save file, यह मैंने title दे जाते हैं, और यह इतना बहुत है, अब हमने यह हमारा डायलोग बॉपन होगा, और PDF फॉर्म में सिर्फ सेफ के लिए हमसे पुछेगा, save करने को, PDF फॉर्म में पुछेगा, और current working directory में open करेगा, तो आगे बढ़ते हैं, और अब मैं करूँगा, यहां पर सारा logic है, PDF में convert करने का, image list में, image list में जो भी 0th position पर होगा, पहली image जो भी होगा, यहां पर जो भी पहली image होगा, उसमें उसके अंदर, उसके साथ मैं save करूँगा, इस पर चलाँगा हमाया अपना save method, जो भी image उस पर चलाँगा, save method, और यहां पर मैं इसको save कर दूँगा, और कैसे करूँगा, जहां से देखना, जहां पर, यहां पर चलाँगा, यहां पर तीकिर थे नियुगा, यहां पर यहां पर एकर चलाँगा, जो मिलती है हमें बहुत आसानी से काम करने की, पास्थिंगा तो, So save file name, okay, I have this here, save file name, here we add the file name in the dialog box, whatever we add name, we will get the name here, this variable will get the name, okay, whatever we add name here, save time, we will get this variable, so in F string, I have this save file name, and we will save the name, okay, .pdf extension, and then add it to save all, okay, save all, and then add it to this. In the beginning, I will tell you how to do it. So save all, pass it to this, and we will make it true, save all equals true, all the images, the 0th image, the 0th image in this list, we will save all images, and add it to this, and convert it to the PDF. Save all equals, save all equals, and append which images we need to add here, and then add it to which images we need to add. After the 0th image, the 0th image is equal to the image list, on the beginning, image we should function in the first position. on the previous zeroth position, we will not show we go into theωsposition made. So-one came out the start image, and all that we need to add here, okay. और इसके बाद यह देखो यह जब हमारा सेव जाएगा पीडिया वे प्रेशनियों के साथ तो मैं आपनी डाउनलोड बटन को डिसेबल करना चाहिए बचाहिए और मेरे जो जो क्या कैतने हैं वो दूसरी वाली बटने वो अप्लोड वाली जो अप्लोड वाली ने को अप्ल अब मैं आप functionality एड़ करना जाता हूं कि हमारी application है वो सभी देखे, दूसरे users जो crazy users होते हैं वह भी अच्छे से उसकर पाई हमारी applications को, तो यहां पर अब मैं वह बनाऊगा, यहां पर वह काम मैं कैसे करूँगा, वह देखने जहां से, जहां पर अब मैं function बनाऊगा एक, पहल यह code चला दो, जो भी try के अंदर में डालूँगा, वो code चल जाएगा, यहां पर shift plus alt उच कर रहा हूं, multiple cursor functionality, tab दे दिया, और यहां पर, मतलब कोई हमें error नहीं मिलेगा, कुछ भी error आती है तो हमें error नहीं मिलेगा, कुछ भी error किसी भी current के error आती है, तो मैं चाहता हूं यहां यहां पर return कल दो, वैसे आने नहीं चाहिए, पर error कभी भी आती है, तो यहां return कल दो, इस function से हम बहार आ जाएगे, कुछ भी नहीं होगा, इस function से सिर्फ बहार आ जाएगे, और कोई error नहीं मिलेगे हमारी application में, application बुल सही चलेगी उस तरह से, किसी-किसी file को save करने में error आस अब यहां पर logical हूँ, पहले मैं disable और enable करना है buttons को, तो उसके लिए मुझे बनाना पड़ेगा function, function बहुत simple है, बहुत simple है, def disable नाम से disable, oh sorry, def disable नाम से मैं बना रहा हूँ, यहां पर एक function, disable, और यहां पर मैं डालूँगा अपनी button, किस button को disable करना है, वह मैं pass करूँगा, और यहां पर देखो कैसे करना है, जो भी button डालूँगा, button की जो key होगी हमारे, टिक है button की अंदर key होगी state, state key होती है, उसको मैं assign कर दूँगा, अगर मैंने यहां पर disable assign कर दिया, तो मतलब बटन हमारी deactivate हो जाएगी, वो button हमारी चलेगी, तो यह function हमारे लिए वो काम करेगा, सिम्पल सा function था, और ऐसी बना देता है, एक enable करने के लिए, कि हमें अगर enable करना है अपनी button को वापस से, तो इसके लिए function लिए यहां पास करने के button, और इधर button की state है, सेम तरीक से करना है button की state की है, उसको यहां पर मुझे करना पड़ेगा active, बस इतना सा काम करना है, यहां से हमारी file से जाए, उसी time इसको download बटन को disable करना है, तो यह हमारा काम हो चुका है, अब main काम हमारा बचा है, main काम हमारा यहां पर बचा है, main, इधर, इसमें, इधर, यहां पर, एपर, और initially जो है download button, डिसेबल होना चाहिए, डाउनलोड बटन इनिशली भी नहीं दिखना चाहिए हमें, डाउनलोड होना चाहिए, पर इनिशली भी जो है वो डिसेबल ही होना चाहिए, पहले अप्लोड बटन चलेगा हमारा उसके बाद हमारा डाउनलोड बटन चलेगा, तो इनिशली डाउनल आप्लोड बटन याँ और बंस दया है, यहां पर आके आपने डाउनलोड में डाउनलोड बटन को डिसेबल करना है, अब यहां पर क्या लिस्ट में हमारी फाईफ्य आए लिस्ट में जो फाइलिंट शहरे इसलिस्ट में जो वेलू जा रहे हैं उसकी लेंथ अगर हमारी नॉू टु बतलब उसमें फाइल स्लेक्ट करनी पड़ेंगे यह निकिए अप्लोड इमेज अप्लोड ना करो और डाउनलोड पर किलिक कर दो ऐसा थो नहीं होना चीए इमेज अप्लोड करेंगे तब ही डाउनलोड बटन ने ने बाल होगा अगर मैं नॉर्मली यहां पर डाउनलोड ब अब बाल होगा इसा रोड़न होगा उसके अंदर मुझे इमेज डालने पड़ेगी इमेज अप्लोड करने पड़ेगी जब तक में इमेज इलेक्ट ने करूंगा और जब तक डाउनलोड बटन ने वहां तो वह काम करने के लिए मैं आपकर करूंगा इफ इसकी जो की है हम फाइल नेम्न नम की की है कहाँ हमारी की है काहँ पर पाइल नेम नंकी हमारी की है उसपर हमें काम करना है जो अगर इसकी जो लेंत है उटीक है अहगर नॉट एक बहल ऊकूल टु-z ERIC तो हमें क्या करना है अने अने बल्ड़ करना है ओमउल नेमल करना है downward अने लुट早iren को और गुल्ट होने के बाद दाउलोड बतन वापसे डिसेबल होगा और इनिशेले भी डाउलोड बतन डिसेबल रहेगा तो गयर यह अप्लिकेशन हमारी बन चूकी, कम्प्रीड अप्लिकेशन बन चूकी और मैं इसकोर देमों बिलकुल सामने वीडियो बनागे दिखाँगा बिल्कुल सामने दिखाऊंगा और आपको पहले सबसे पहले congratulations और यह जो हमने application यह पर बना लिए तो अब यहाँ पर मैं इसको रन करने जा रहा हूं तो गैस देखने इसको मैं कैसे रन करता हूं तो देखना है पहे python क्या है हमाई पाइल का नम image 2pdf.zyp इसको रहन करते हैं इतने कुछ error तो नहींगी invalid syntax नहींगा पर error अगई अब Initial dir is os. get current working directory syntax error आपर syntax error आगे है Initial directory तो देखते हैं वहां पर है save file name save file name कौन से लाइन है 34 line आपर है 34 line कहां पर है save file name file type हमारी यह है ओ हो मैंने यहां पर ही देखो यह यहां पर काम होगा है list में चलागा है क्या list यहां पर आएगी list close तो करी नहीं और आगे भी चाहिए brackets आगे है देखते हैं initial आगे चक करते हैं आपर टाइटल save file सबको सही है यहां पर गर बड़े इधर इधर गर बड़े देखो यह list यहां पर आगे इसकी वज़ा से error आगे है अब बिल्कुल सही है अब मरे खाल से को error नहीं आनी चाहिए अब देखते हैं चला के अपनी application अब बिल्कुल सही है सब्सक्राइट नाथ देखो चला download button disabled डेखो नहीं चला की download button disabled जितना मरजी दबाद लूँ यह नहीं चला की अब यहां पर चलाऊंगा मैं upload images यह देखो डालोग भाक्स पर यहां पर लेगा यहां पर मुझे यह images नाए थे मैंने कुछ assignments solve कर रहे थे तो उसकी मेरे पस images पढ़ी हो तो मैं यहां पर वो करके दिखाता हूं देखो कैसे यहां पर मेरे पस कुछ pages पढ़ी है तो मैं यहां पर दो pages select कर रहा हूं कर रहा हूं और नाम डालना हो यहां पर हमारा assignment demo demo file.pdios तो अपने पर पर सेव कर रहा हूं और आप सेव कर रहा हूं और आप से अप्लोड कर सता हूं और नई PDF बना सता हूं तो इतना अच्छा काम हो गया है एक बार application रन करेंगा और इस पर कंतिनुसली काम करते जारे करते जारे करते जारे करते जारे और हमारे काम के लिए बास अच्छी है आमये कोई भी Chinese application में वह सब यूजे करने जरूँदने पड़ए की पड़ेगी इस पीडियोगन के लिए ऑन लाइन यूजे पर पड़ेगा image to PDF converter पट्पड़से सब्सक्राइब करो और काम खतम हमने इमेज बना लिए और हमारी PDF क्रेट हुए है वह मैं दिखा दूँ ज़रा लिए क्रेट हुए नहीं हुए इसको मैं ओपन कर ला हुए और अब देखते हैं यहां पर क्या होता है यह देखो गाई यह PDF बन चुकिए हमारी असाइनमेंट यह जो मैंने इसकी PDF बन चुकिए है बिलकुल बहुत बढ़िया जबल दस PDF बनी है तो इसको हम मैं close कर रहा हूँ तो गाइस अगर आपको वीडियो पसलाएं यह application पसंदाएं जो मैंने यह आपर देट करिये इमेश 2 PDF का नवर्ट बनाई है यह आपर ज्योई application तो फटाबट से आप लाइक करो दो आपर support करो channel को सब्सक्राइब करो और पहला अगर दबादो notification कर दो कि आसे projects और आने वाले हैं जैसे मैंने पैली वीडियो में आपको बताया था और आप यह आप देखो और इन प्रोजेक्स को आप GUI application पर बना सकते हो तो आज का प्रोजेक्ट बहुत इंप्वाद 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 इंप्रेक्शन पर आपको काम करना भी आ गया इस पर मतलब ज्यादा अच्छे detail में तो पर उपर से काम करना GUI application पर आगया ह अपने आप पर आपना अपना आप आप सीखो ज्याव application कैसे बना सकते हैं कैसे deploy कर सकते हैं और जो वीडियो आप देख रहे हैं जो भी मैने आपर बनाया है जड़ा सब्संदा रहे है तो इसको लाइक कर दो और सब्स्क्राइब करो चैनल को और notification तो जरूर से लबाते ना I will see you next time so bye bye guys